दोस्तों, मेरा नाम लोकेश कुमार है। आज मैं आपको सुनाने वाला हूं एक ऐसी कहानी जिसे सुनकर आपको भी मजा आएगा। और वैसे भी मैं लाइव में कहानी सुनाता रहता हूं और मुझे बहुत ही ज्यादा पसंद है ऐसी चीजें पढ़ना। तो आइए शुरू करते हैं। आ, कहानी का टाइटल है समाधि ने महामाया से ज्ञान मांगा। शुरू करते हैं इस टैगलाइन से। मुनि ने मुनि के कहने पर राजा सूरत और समाधि वैश्य ने देवी महामाया की उपासना की और देवी ने जब दर्शन दिए तो संसारी भोग और वैश्य ने ज्ञान मांगा। ये कहानी है और इसको अब विस्तार से पढ़ते हैं। कलिंग देश के वैश्य राजा विराध ने पौत्र और द्रुमिल के पुत्र समाधि वैश्य की धर्म में बड़ी आस्था थी। वह अत्यंत ही धनवान कुल के वैश्य थे, परंतु उनकी स्त्री और पुत्रों ने उन्हें धोखा दे दिया। वह बहुत दुखी होकर वन में चले गए और वन में एक मुनि के आश्रम पर उन्होंने आश्रय लिया। लेकिन जब भी उनके मन में शांति नहीं थी, वह बार बार अपने संबंधियों के ही सुख और दुख की चिंता में पड़े थे। उसी समय उन्होंने एक सूरत नाम के राजा से मुलाकात की, जो अपने मंत्रियों, सेनापतियों और स्वजनों से ही धोखा खाकर आए हुए थे वन में। दोनों ने अपने अपने परिचय दिया और एक दूसरे को जाना। करुण कथा और मानसिक दशा में वर्णन किया। दोनों की मनोदशा एक ही थी। दोनों ने मुनि के पास जाकर अपने दुख और मन की स्थिति का वर्णन किया। मुनि ने कहा, भगवती माया की आराधना से ही सभी दुखों से मुक्ति प्राप्त हो सकती है। इसके बाद दोनों ने तीन वर्ष तक देवी महामाया की श्रद्धा पूर्वक उपासना की, जिससे प्रसन्न होकर देवी ने उन दोनों के सामने प्रकट हुई और वर मांगने को कहा। राजा सूरत ने संसारी भोग की मांग की, परंतु समाधि वैश्य ने कहा कि ऐसा वर दें जिसमें मैं और मेरा इस प्रकार की अहंता, ममता और आसक्ति को जन्म देने वाला अज्ञान नष्ट हो जाए और मुझे विशुद्ध ज्ञान की प्राप्ति हो। भगवती समाधि को वर देकर वहीं से अंतर्ध्यान हो गई। कहने का मतलब यह है, एक जो व्यक्ति है वो बहुत सारी चिंताओं में अपने परिजनों से बहुत ज्यादा चिंता मुक्त चिंतित था, लेकिन दूसरा व्यक्ति क्या था, उसे भी अभी उन्हीं भोग विलास में जाना था। अब इसका तार्किक यह है, आदमी जिन चीजों को छोड़ना चाहता है उसे छोड़ सकता है और जिन चीजों को अधिक प्राप्त करना चाहता है वो प्राप्त कर सकता है। यह अपनी इच्छा शक्ति के ऊपर निर्भर करती है। तो ये एक छोटी सी अंतर अंतर यात्रा की कथा आती है, मैंने वो आपको पढ़कर सुनाई। कैसी लगी ये कथा तो आप कमेंट करिए और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर कर दिए। धन्यवाद।